चलो भाई, तो आज हम लोग एक नया टॉपिक सीखेंगे मैथमेटिक्स में। मेन टॉपिक जो है वो है हमारा prove root two is irrational number. Root two एक Irrational Number है, ये प्रूफ करना है। कैसे प्रूफ करेंगे देखते हैं, लेकिन इसको प्रूफ करने के पहले हमें कुछ कुछ फैक्ट्स जानने होंगे कि Co-Prime Number क्या कहलाते हैं, स्क्वायर ऑफ नंबर से के पीछे क्या कॉन्सेप्ट है, Even number के पीछे क्या कॉन्सेप्ट है। ठीक है, तो सारे कॉन्सेप्ट्स को समझते हुए फिर हम लोग जाएंगे root 2 एक Irrational Number है इसको प्रूफ करने के लिए। तो जैसा कि मैं बताता हूँ हर बार कि पढ़ाई करो तो फिर केवल मार्क्स एग्जामिनेशन में लाने के लिए नहीं, बल्कि कॉन्सेप्ट्स को समझते हुए। तो स्टार्ट करते हैं। बहुत ही ज़रूरी चीज़, कॉपी कलम साथ में रख लीजिए आप, और वीडियो को समझ समझ के पॉज कर कर के साथ में लिखते चले जाइएगा, एक बार में क्लियर होगा। आगे बढ़ते हैं। Co-Prime Number क्या होता है? Co-Prime Number कोई भी दो नंबर जिसमें नहीं होता है, क्या नहीं होता है? Common factor rather than one, एक को छोड़कर कोई दूसरा कॉमन फैक्टर नहीं होता है, वो दोनों को प्राइम कहलाते हैं। एग्जाम्पल लेते हैं 15 एंड 22। तो भाई 15 के फैक्टर्स क्या क्या होते हैं, यानी 15 किससे किससे कटता है, किससे किससे डिविजिबल है, तो 1 से तो होता ही है, 3 से होता है, 5 से होता है, 15 से होता है। ठीक है, अब बात करते हैं दूसरा नंबर 22 का। तो 22 किससे किससे कटता है, डिविजिबल है, लिख दिया। अब इनमें देखेंगे कि कोई कॉमन नंबर है क्या, कोई कॉमन फैक्टर है क्या। तो एक तो दिख रहा है कि 1 है, 3 इसमें है तो इसमें नहीं है, 5 है तो इसमें नहीं है, 15 है तो इसमें नहीं है। इस तरह से सिर्फ एक ही कॉमन फैक्टर है, वो है 1, और कोई दूसरा कॉमन फैक्टर नहीं है। तो यहाँ कॉमन फैक्टर सिर्फ 1 है, इसीलिए दोनों किसी दूसरे कॉमन नंबर से, सेम नंबर से डिविजिबल नहीं है, यानी कि उनमें कोई को दूसरा कॉमन फैक्टर नहीं है। जब इन दूसरा कोई कॉमन फैक्टर नहीं है तो इसीलिए ये को प्राइम कहलाएंगे। ठीक है, दूसरा एग्जांपल लेते हैं 81 एंड 21 का। क्या इनमें कोई ऐसा कॉमन नंबर है, कॉमन फैक्टर है जो दोनों को काट दे? हाँ जी, 3 से ये भी कट जाएगा, 3 से ये भी डिविजिबल है, तो इसका मतलब दोनों में 3 कॉमन फैक्टर है, इसलिए ये को प्राइम होगा? नहीं होगा, क्योंकि हमको कॉमन फैक्टर नहीं चाहिए, ठीक है। तो दोनों ही थ्री से डिविजिबल है, इसलिए ये को प्राइम नहीं है। अब आपके लिए एक एक्सरसाइज है, ये क्या ये दोनों को प्राइम है? यस और नो। इसी तरह से बाकी सारा भी, इसको आप लोग डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, इसी तरह के क्वेश्चंस उसमें हैं, उसको उतारिए, बनाइए, डाउनलोड कीजिए, बनाइए। इसको भी उतार कर आप कॉपी में बनाइए, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं। Square of natural numbers. तो भाई देखो नेचुरल नंबर के स्क्वायर क्या क्या होते हैं। तो वन का square one into one, two का स्क्वायर टू इंटू टू यानी फोर, थ्री का स्क्वायर फोर का स्क्वायर। स्क्वायर तो बचपन से निकालते आए हैं, इसमें कोई नई बात थोड़े है, नई बात है। अब यहाँ ध्यान देने वाली बात है, ध्यान देने वाली बात क्या है? पैटर्न। भाई इतने स्क्वायर तो हमने निकाले ट्वेंटी तक के, एक ख़ास पैटर्न है इसमें, और वो पैटर्न क्या है? ये है वो पैटर्न। कोई भी Even number का स्क्वायर जब कर रहे हैं तो Even number ही आ रहा है, देख लो। आगे ऑड नंबर का स्क्वायर कर रहे हैं तो ऑड नंबर ही आ रहा है, यही एक पैटर्न है। तो इसको अच्छी तरह से समझना है, ठीक है। इवन का स्क्वायर होगा तो इवन ही आएगा, और ऑड का स्क्वायर होगा तो ऑड नंबर ही आएगा। अब आंसर एक देना है आपको बिना सॉल्व किए, इन सारे नंबर का स्क्वायर इवन होगा या ऑड होगा, कमेंट करके बताओ। Even number, Even number किसे कहते हैं? अरे ये तो बच्चों वाली बात है। Even number क्या होता है? तो बचपन से पढ़ते आए हैं कि दो के मल्टीपल को ही तो Even number कहते हैं। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल है ना, टू को टू इंटू वन, फोर को two into two, seventy two को two into thirty six, thirty five two into seventy five. कहने का मतलब क्या है, सब टू के मल्टीपल है, सब टू इंटू समथिंग है, ठीक है। ये मेरा Even number है सारे। इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब अगर हम कोई एक नंबर ए लें जिसको हम Even number मानते हैं, तो इसका मतलब ये होगा कि वो भी मल्टीपल ऑफ टू होगा। तो उसको हम लोग लिखेंगे कैसे? उसको लिखेंगे इस तरह से, two equal to, sorry, A equal to two into something. जैसे यहाँ पे था ना, Even number इक्वल टू कोई भी Even number टू इंटू कोई दूसरा इंटीजर। तो इसी तरह से हमने ए अगर Even number है तो टू इंटू कोई भी एक दूसरा इंटीजर होगा। तो ए के क्या है? कोई एक दूसरा इंटीजर है, एनी इंटीजर, ठीक है। अब मान लो कि मेरा कोई दूसरा Even number है बी, अब उसको हम लोग किस प्रकार लिखेंगे, तो उसको हम लोग लिख देंगे b equal to two into m. भाई ये k अलग होगा, m अलग होगा, क्यों? देखो अलग अलग Even number में ये सारी वैल्यू अलग अलग है। तो अगर हम a के लिए k माने हैं तो b के लिए कुछ मान लेंगे, m मान सकते हैं, n p q r बहुत नंबर ए पड़े हुए हैं, किसी को भी कुछ भी मान सकते हैं, लेकिन इसको रिपीट नहीं करेंगे। अगर ये टू इंटू के यहाँ भी लिख दिया, टू इंटू के यहाँ लिख दिया, तब तो a और b सेम ही नंबर हो गए, ठीक है, इसलिए इसको अलग और इसको अलग लिखेंगे। आगे बढ़ते हैं, चलो root 2 मेरा Irrational Number है, इसको प्रूफ कैसे करेंगे? तो if possible let us consider root two is a rational number. मान लेंगे कि ये मेरा एक Rational Number है। इसका मतलब क्या होता है कि Rational Number है, तो इसका मतलब है कि हम लोग इसको p बाई क्यू के फॉर्म में रख सकते हैं, जहाँ q is not equal to zero. अब अगर Rational Number और Irrational Number में क्या होता है नहीं पता है, तो इसके पहले वाला वीडियो जो है वो डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दिया हूँ लिंक, जाके देख लेना। तो जब इसको p बाई क्यू में रख सकते हैं तो इसको मानते हैं p बाई क्यू के फॉर्म में। तो मान लिया कि root two equal to a by b where b is not equal to zero and a and b are co prime, a और बी को प्राइम है, दैट मीन्स ये और नहीं कटेगा, इनमें कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, ठीक है। नाउ स्क्वायरिंग बोथ साइड, दोनों तरफ स्क्वायर कर रहे हैं तो root 2 का स्क्वायर क्या हो जाएगा टू, ए का स्क्वायर क्या हो जाएगा ए स्क्वायर, बी का स्क्वायर क्या हो जाएगा बी स्क्वायर, दोनों साइड स्क्वायर किया, ये गेट हमको मिला। बी स्क्वायर जो है चला जाएगा मेरा उस साइड टू के पास में, तो two b square equal to a square, ठीक है, इक्वेशन वन। इसी को थोड़ा सीधा करके लिख देते हैं, a square equal to two b square, इसको इधर कर दिया, टू बी स्क्वायर को उधर भेज दिया। अब ए स्क्वायर को टू बी स्क्वायर मतलब हो गया कि ए स्क्वायर जो है वो टू का मल्टीपल है, ए स्क्वायर टू का मल्टीपल है, है ना, क्योंकि इसमें टू इंटू में है। इसका मतलब क्या हुआ, टू का मल्टीपल कहने का मतलब होता है कि वो Even number होगा, तो मल्टीपल टू का कौन है, ए स्क्वायर है, तो ए स्क्वायर Even number है। अब Even number जब ए स्क्वायर है तो ए भी Even number ही होगा, क्योंकि हमने अभी पीछे पढ़ा था Even number का स्क्वायर इवन ही होता है, ठीक है। तो अगर स्क्वायर में इवन आया है इसका मतलब ए भी इवन ही होगा। तो ओनली हम लोग जानते हैं कि only square of even number is even. तो जब ए इवन हो गया तो ए टू का मल्टीपल भी होगा, तो इसको हम लोग मान लिए ए इक्वल टू टू के, जैसा हमने पिछले पेज में देखा था। अब ए की जो वैल्यू है टू के, वो हम लोग पुट करते हैं इस इक्वेशन में, putting the value of a in equation one. तो इक्वेशन वन में जब पुट करेंगे तो हम लोग को क्या मिलेगा, हम लोग को मिलेगा two b square equal to ए के जगह जो है चला गया टू के का होल स्क्वायर, तो स्क्वायर को तोड़ेंगे तो फोर के स्क्वायर हो गया। अब ये टू और ये फोर आपस में कटेगा, बचेगा टू, ठीक है। तो b square equal to two k square. अब फिर वही बात, बी स्क्वायर क्या है, टू का मल्टीपल है, तो टू का मल्टीपल होने का मतलब हो गया कि बी स्क्वायर एक Even number हो गया, है ना। जब बी स्क्वायर Even number है तो बी भी Even number होगा। क्यों? क्योंकि square of even number is an even number. अच्छा, तो अब बी जब Even number है तो उसको कुछ मानना पड़ेगा, तो b equal to two m मान लिए। अब इसको और इसको, यानी इक्वेशन टू और इक्वेशन थ्री को मिलाते हैं। यहाँ से देखने से पता चल रहा है कि दोनों ही टू के मल्टीपल हैं, ए और बी दोनों ही टू के मल्टीपल हैं, यानी दोनों में कॉमन फैक्टर टू है, यानी दोनों टू से कटेंगे, ठीक है, क्योंकि दोनों Even number है। देयरफॉर आवर एंजम्पशन, हमने जो अपना पॉसिबिलिटी लिया था कि ए और बी जो है वो Co-Prime Number है, उनमें कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, वो मेरा क्या हो रहा है, गलत हो रहा है। लेकिन यहाँ तो कॉमन फैक्टर दिख रहा है ना, तो इसलिए ए और बी में कॉमन फैक्टर है, और को प्राइम वाला जो हमने एजम्पशन माना था कि ये को प्राइम होंगे वो रॉन्ग है। जब ये को प्राइम नहीं है तो ए बाई बी के फॉर्मेट में नहीं लिखा जा सकता है इसको। ए बाई बी मतलब पी बाई क्यू, तो पी बाई क्यू के फॉर्मेट में जब root 2 को नहीं लिखा जा सकता है तो हम जानते हैं कि जो भी नंबर पी बाई क्यू के फॉर्मेट में नहीं लिखा जा सकता है वो रैशनल होता नहीं है, वो क्या होता है, इर्रेशनल होता है। इसीलिए root 2 जो है एक irrational number है, ठीक है।
तो ठीक है, आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. अगर आपने मेरा Rational Number और Irrational Number का वीडियो नहीं देखा है तो उसका डिस्क्रिप्शन लिंक में दिया हुआ है, वहाँ जाके देख लीजिए। और ऐसा रिकमेंडेशन है मेरा कि उसको ज़रूर देखें, तभी जाके आगे का वीडियो और अच्छा समझ आएगा, चैप्टर्स जो हैं और अच्छे से समझ में आएगा। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है, सब्जेक्ट्स के पढ़ाई समझ में आ रही है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और इम्पोर्टेंट फैक्ट्स और मज़ेदार ट्रिक्स और टिप्स साइंस के और इंग्लिश के हमारा प्लेलिस्ट है, उसमें जाकर आप लोग देख सकते हैं। Thank you.